आज मैं बनाने जा रही हूँ गोलगप्पे। गोलगप्पे सभी को पसंद है और मेरा तो फेवरेट है। तो कमेंट्स करके आप ज़रूर बताइए कि गोलगप्पे किस किस को पसंद है। गोलगप्पे बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया एक कप सूजी, एक कप आटा और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसे आटे जैसे अच्छे से गूंद लेंगे। इसके हम आटे जैसे अच्छे से गूंद लेंगे, लोइयाँ बना लेंगे इस तरह से। मैं इसे यहाँ पन्नी से ढाँप कर रख दूँगी। आप यहाँ पर कॉटन का कपड़ा भी गीला कर सकते उससे ढाँप सकते हैं। आधे घंटे के लिए यहाँ पर हमने रख दिया था, आधा घंटा हो चुका है। अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे और इस तरह से छोटा छोटा पूड़ी की तरह बेल लेंगे। यहाँ पर हमने सारे इस तरह से छोटी छोटी पूड़ी की तरह बेल लिया है। अब कढ़ाई में अच्छे से तेल गर्म होने के बाद हम इसमें एक एक करके इस तरह से छान लेंगे और इसको हमें इस तरह से चलाते जाना है और ये अच्छे से फूल चुका है। इस तरह से हम सारे गोलगप्पों को छान लेंगे। यहाँ पर हमारा सारा गोलगप्पा बनकर तैयार है। अब पानी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया खटाई। आप इमली भी ले सकते हैं, कच्चे आम की खटाई मैंने यहाँ पर ली है। और इसमें मैंने धनिया मिर्च, हरी मिर्च सब तीनों ऐड करके इसमें अच्छे से मिक्सी में पीस लूँगी। ये पीस चुका है। और फिर मैं यहाँ पर जीरा भुना हुआ लूँगी, इसका पाउडर बना बना लूँगी। और जो हमने चटनी का पेस्ट बनाया था उसमें मैं पानी में ऐड करके अच्छे से मिला दूँगी। और यहाँ पर भुना हुआ जीरा का पाउडर मिलाऊँगी। इसमें मैं डालेंगे नींबू, इसमें नमक और फिर बूंदी। यहाँ उबला आलू लिया है हमने, इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। मैश करने के बाद हम इसे कढ़ाई में थोड़े तेल, जीरा डालकर इसमें अच्छे से भून लेंगे। ये अच्छे से भुन चुका है हमारा गोलगप्पा बनकर।